Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आप देख सकते हैं ये केक कितना सॉफ्ट स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। तो ये है Carrot cake. तो आज हम बनाएंगे Carrot cake, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही टेस्टी बनता है और सबको बहुत ही पसंद आता है। आप देख सकते हैं ये कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। तो केक बनाने के लिए जो इसका मेजरमेंट है वो बहुत ही परफेक्ट होना चाहिए, तभी केक हमारा अच्छा बनकर तैयार होता है। इंग्रेडिएंट्स को हमें इसमें छान करके ही लेना है। तो यहाँ पे मैंने रख लिया है एक बाउल, उसके ऊपर रख ली है छलनी और एक कप मैंने लिया है मैदा, उसमें डाल दिया है। और हाफ़ कप जो है मैंने ली है चीनी का पाउडर लिया है। यहाँ पे मैंने घर पे चीनी थी उसी को पीस करके लिया है, वो डाल दिया है। एक चम्मच मैंने लिया है बेकिंग पाउडर का और वन फोर्थ चम्मच यहाँ पे मैंने लिया है बेकिंग सोडा और वन फोर्थ चम्मच के करीब ही यहाँ पे मैंने लिया है कोको पाउडर और पिंच यहाँ पे मैंने लिया है सॉल्ट। तो सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं। अब हम सारी चीज़ों को छान लेंगे अच्छे से। नमक इसलिए डाला इसमें जो इसका जो Carrot होती है वो भी मीठी होती है, तो इसके लिए इसका जो टेस्ट है वो बैलेंस हो जाए। तो सारी चीज़ों को हमें छान लेना है। तो इस तरह से सारी चीज़ें हमने छान ली हैं और एक बार इसे अच्छी चीज़ों को हमें अच्छे से स्पून की हेल्प से मिक्स कर लेना है ताकि चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो इसे रख देंगे एक साइड पर। तो अभी हम कर लेंगे लिक्विड जो हमारा रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बॉल लिया है, उसमें डाला है एक कट, कटोरी मैंने ली है दही की। दही जो है खट्टी नहीं होनी चाहिए, उसे अच्छे से बीट कर लेना है, उसमें कोई लम्स ना रहें। तो दही को अच्छे से बीट कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप जो है लिया है ऑयल का, तो आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे दही के साथ अच्छे से उसे बीट कर लेंगे ताकि दही और घी अच्छे से मिक्स हो जाएं। और यहाँ पे मैंने लिया है दूध, यहाँ पे दो से तीन चम्मच के करीब मैंने दूध डाल दिया है इसके अंदर। तो दूध के साथ इसको भी बीट कर लिया है। तो अब जो हमने ड्राई इंग्रेडिएंट्स लिए थे धीरे धीरे करके इसमें मिक्स करेंगे, सारा एक बार से हमें मिक्स नहीं करना है। तो हाफ पोर्शन जो है इसमें मैं डालूंगी और फिर से मिक्स कर लेंगे।
तो अब मिक्स करने के बाद जो हाफ़ बच गया था उसे भी मैं सारा इसमें डाल दूँगी और अब एक बार फिर से हमें इसे मिक्स करना है। अगर आपको लगे ये थोड़ा थिक बैटर है आपका तो आप इसमें दूध और डाल सकते हैं, एक दो चम्मच आप इसमें दूध डाल सकते हैं। तो परफेक्ट बैटर हमारा रेडी हो गया है और यहाँ पे मैंने ली है एक कप जो है Carrot को मैंने कद्दूकस करके रख लिया था, यानी कि ग्रेट करके रखा था। तो इसमें मिक्स कर देंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे इस तरह से कट एंड फोल्ड मेथड से। और यहाँ पे मैंने कुछ बादाम है जिन्हें चॉप करके ले लिया था, आप कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं, तो इसे भी मिक्स कर देंगे। तो बैटर हमारा रेडी है। तो अब इसे हम डालेंगे टिन में। तो कर लेते हैं टिन को ग्रीस। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बेकिंग टिन ले लिया, उसे ऑयल लगा लिया है इस तरह से ब्रश से। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ बटर पेपर, इस पर लगा रही हूँ बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप इस पर मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। तो बटर पेपर को भी ऑयलिंग कर लें इस तरह से। तो अब बैटर जो है केक का इसमें डाल देंगे। सो बैटर सारा डाल दिया है। अब इसे एक बार बैटर को डालने के बाद हल्का हल्का इस तरह से दो से तीन बार डैप डैप कर लेंगे ताकि इसमें जितने भी एयर बबल्स हैं वो निकल जाएं। और इसके ऊपर फिर से मैंने बादाम जो है वो लगा दिए हैं। तो चलिए अब इसे कर लेते हैं बेक। तो बेक करने के लिए मैंने कढ़ाई को पहले से ही प्री हीट कर लिया था, इसमें मैंने नमक डाल के रखा है। तो यहाँ पे मैंने एक जो पुरानी प्लेट है उसके साथ इस पर जो केक को रख दिया है। अब ये ढक्कन पर जो छेद है इसे भी हमें कवर करना है, इसे ओपन नहीं रखना है। तो अब इसे रख देंगे बेक होने के लिए 30 से 40 मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैंने इसे 30 मिनट के बाद चेक किया था। तो यहाँ पे मेरा जो केक है वो अभी नहीं बना था, तो मैंने इसे 10 मिनट के लिए और बेक किया। तो 10 मिनट के बाद मैंने जो यानी कि 40 मिनट मेरा लग गए केक बनने में। तो यहाँ पे मैंने केक को बाहर निकाला है और इसे हल्का ठंडा करने के बाद डीमोल्ड कर रही हूँ। तो ये हमारा केक बनकर तैयार है। तो अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो यहाँ पे देखिए अब बटर पेपर है उसे मैं रिमूव कर दूँगी और कलर बहुत ही अच्छा है। इसमें हमने कोको पाउडर डाला है इसलिए थोड़ा सा ये ब्राउन कलर में है। देखिए कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है ये केक। ये देखिए कितना सॉफ्ट है और बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार हुआ था। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे like share ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।